हलो फ्रेंट्स अब हम आप के रेलाए हैं सीरिल ये रिष्टा क्या कहलाता है का 24 फरवरी का अपडेट अक्षु अभी को साथ देख परेशान होगी मंजरी करेगी आर होई अभी मन्यू की शादी का एलान ये रिष्टा क्या कहलाता है कि अपकमिंग एपिसोड में एंटर्टेन्मेंट का भरपूर डोज मिलने वाला है पिछले एपिसोड में हमने देखा कि अभीर और मंजरी की मुलाकात होती है वही आने वाले कुछ एपिसोड में दिखाया जाएगा कि मंजरी के सामने अभीर का सच आ जाएगा वह अक्षरा और अभीमन्यू की नजदीकियों से परिशान हो जाएगी और सबके सामने आरो ही अभीमन्यू की शादी का एलान करने का फैसला करेगी चलिए आपको हम बताते हैं कि आज टेलीकास्ट होने वाले एपिसोड में और क्या-क्या होगा अक्षरा को पता चलेगा अभीर केक हो जाने का सच आज टेलीकास तोने वाले एपिसोड में दिखाया जाएगा कि अभिनव अभीर के साथ वापस गोयन का हाउस लाट जाता है जब अक्षरा अभिनव और अभीर को अकेले देखती है तो वह परिशान हो जाती है वह अभिनव से पूछती है कि बाकी लोग कहां है तब अभिनव अक्षरा के अभीर केक हो जाने का सच बताता है अभीर बताता है कि वह कैसे बिरला हाउस जा पहुंचा ये सब सुनकर अक्षरा हैरान रह जाती है वह अभिनव से अभीर का ध्यान रखने वाली लेडी का नाम पुछती लेकिन अभी न उसे लेडी यानि की मंजरी का नाम पता नहीं होता है वो कहता है कि जब कभी भी उसकी मुलाकात उस लेडी से होगी वो उसे उनसे ज़रूर मिलवाएगा मीमी का बर्दे अगले दिन गोयन का हाउस में मीमी के बर्दे का जश्ण मनाया जाता है नाश्टे से पहले ही प्रिंसेस का ताज पहन कर मीमी के बरत्रे की शुरुवात की जाती है सभी लोग मीमी के चारों तरफ घूम कर डांस करते हैं इसी दोरान अक्षरा और कायरव का आमना सामना होता है वे दोनों एक दूसरे से बात तो नहीं करते लेकिन मीमी के चैनल की वज़े से लडाई भी नहीं करते हैं इसके बाद अक्षरा मीमी के लिए कच्चोरी का केक लेके आती है जिसे वह अपने नाती अभीर के साथ मिलकर काटती है गोयन का हाउस में मचेगा बवाल विरला और गोयन का हाउस में सब मीमी के बढ़्दे पार्टी के लिए तैयार होंगे यूँ तो सब के चेहरे पर स्माइल होगी लेकिन मन में एक अजीब सा डर होगा दीरे दीरे पार्टी में लोग आना शुरू करेंगे और फिर आगे दिखाये जाएगा कि एक कमरे में अक्षरा और अभिमन्यों की मुलागात होगी मनजरी दोनों को साथ देकर परिशान हो जाएगी फिर बस अपके सामने अभिमन्यों और आरोही की शादी का एलान करने का फैसला लेगी तो ये था लेटेस्ट अपडेट ऐसे और अपडेट से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और इस ट्विस्ट के बारे में आपका क्या ख्याल है हमें शेयर करके ज़रूर बताएं बाबाई